हेलो वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं रोशन। उम्मीद करती हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। सुबह का वक्त है और मैं जाग चुकी हूं और ये मच्छरदानी हम खोल रहे हैं। मेरे हस्बैंड अभी सोए हुए हैं, तो ऐसे हम जा रहे हैं पानी गर्म करने, क्योंकि उठने के बाद सबसे पहले मैं पानी पीती हूँ, गर्म करती हूँ। तो सबसे पहले देख सकते हैं पानी हम ये कुकर में गर्म कर रहे हैं। ये सस्पेन का जगह ये काम करता है। तो सुबह सुबह गर्म पानी पीना बेस्ट रहता है हेल्थ के लिए। तो हमने गर्म पानी कर लिया है, ज़्यादा भी गर्म पानी नहीं होना चाहिए, बस इतना पीने तक हो सके। और इसमें मैं अफर्मेशन बोलती हूँ। सुबह का अफर्मेशन होता है, मैं बहुत खुश हूँ, मेरा आज का दिन बहुत अच्छा जाने वाला है। तो ये अफर्मेशन मैं शुरुआत करती हूँ। पानी में जो भी बोल करके आप अफर्मेशन को बोलेंगे वो हकीकत में अच्छा दिन जाता है। तो ये हमने पानी पी लिया है और रोटी रात का बचा हुआ था, तो हम जा रहे हैं अब कौवे को देने। दो रोटी है तो एक रोटी हम दे देंगे। तो इस तरह से इसको सेक कर हम खा लेंगे गरम करके रोटी को। तो इस तरह से रोटी को हम तोड़ रहे हैं, क्योंकि एक हाथ से हमने मोबाइल पकड़ा हुआ है, वीडियो शूट कर रहे हैं, इसी वजह से एक हाथ ही है, तो इस वजह से हम ऐसे तोड़ रहे हैं। ये टुकड़ा टुकड़ा छोटा छोटा कर देते हैं। उसके बाद हम कौवा को देते हैं खाने के लिए, क्योंकि सुबह सुबह कौवा को खाने का आदत होता है, जो इंतज़ार कर रहा। और इधर हम ब्रश भी कर लेते हैं, तो सुबह ही पानी पीने के बाद ही हम ब्रश करते हैं। लाइट को बंद कर देते हैं, बाहर लाइट जल रही है। और ये बोर्ड देख सकते हैं टूटा हुआ है, इस तरह से हमने बंद कर दिया है। और छत पे ये पानी सा दिख रहा है, क्योंकि हल्की हल्की बारिश यहाँ हो रही, मौसम बहुत ठंडा किया हुआ है। तो इस तरह से ये छत जो दिख रहा है, रेलिंग जो दीवार है, उस पे हम रख देंगे रोटी को। और कौवा को हमने रख दिया, देख सकते हैं कौवा लोग खा रहा है और देख पा रहे होंगे कितना अच्छा लग रहा है। और मैं ब्रश भी कर रही हूँ। इन लोग का हमेशा इंतज़ार रहता है कि कब मेरा खाना आएगा और मिलेगा। तो मैंने ब्रश कर लिया है, नमाज़ पढ़ लिया और उसके बाद मैं सभी बिस्तर को ऐसे मोड़ देती हूँ। चादर और बिस्तर दोनों एक ही कलर का है, तो इस तरह हम सिलवाए थे। अभी ठंडी में हम गद्दा यूज करेंगे, बिछाएंगे, तो ऐसे हमने बिस्तर ही सिलवा करके और अभी यूज कर रहे हैं। हल्का होता है, धोने में भी अच्छा रहता है, मोड़ने में भी। तो पतला सा हमने कंबल अभी <laughs> ठंडी जब हो रहा था दो तीन दिन से, तो पतला कंबल हम निकाले हुए थे ओढ़ने के लिए, तो इसको हम मोड़ देते हैं इस तरह से, सभी को मोड़ दे रहे हैं। सुबह का शुरुआत तो ऐसे ही होता है, हर घर का नियम ही है। तो बहुत अच्छा लगता है, थोड़ा ठंडा भी लग रहा है। तो इस तरह से हमने इसको मोड़ दिया है। और ये जो है बिस्तर मोड़ने का मेरा तरीका देख सकते हैं कैसे मैं मोड़ती हूँ, क्योंकि फिर बिछाने में बहुत आसान होता है। बीच से मोड़ करके दोनों तरफ से इस तरह से मोड़ देती हूँ और बिछाने के लिए बहुत आसानी से मैं बिछा लेती हूँ। तो इसको हम साइड में इस तरह से कर देते हैं और सभी इस तरह से हमने इधर कर दिया है जो भी रूम में बिखरा हुआ था।
अब हम चलते हैं छत पे दस मिनट वॉकिंग करने और कुछ मैं अस्तगफार पढ़ती हूँ, क्योंकि मौसम मैं आपको दिखा रही हूँ कितना अच्छा मौसम लग रहा है। वैसे छत पूरा गीला गीला लग लग रहा था जैसे चल रही थी तो, लेकिन ऐसे मौसम बहुत अच्छा है। सुबह में हल्का सा अंधेरा सा दिख रहा है तो मैं दुआ पढ़ती हूँ। खुली हवा में सुबह सुबह मैं छत पे वॉकिंग भी कर लेती हूँ और कुछ एक्सरसाइज भी कर लेती हूँ और दुआ भी पढ़ते रहती हूँ। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की बख्शिश हम मांग लेते हैं, क्योंकि हम दिन भर में कितने गुनाह करते हैं तो इसलिए पढ़ना ही चाहिए तो मैं पढ़ती हूँ। और इधर मैं छत पे थोड़ा सा घूम लेती हूँ दस मिनट के लिए, उसके बाद ही मैं सारा काम करती हूँ। और इस तरह से मैं एक्सरसाइज भी मेरा हो जाता है, अनुलोम विलोम उसके बाद मैं करती हूँ, जो फेफड़े में और दिमाग भी फ्रेश रहता है, फेफड़े की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो एक्सरसाइज भी बहुत ज़रूरी है और ऐसे चलने से सुबह सुबह बहुत ठंडी हवा में बहुत अच्छा लगता है और बिल्कुल फ्रेश दिन भर बना रहेगा जब आप सुबह में चलेंगे तो। और मैंने रूटीन बना लिया है, इसलिए मैं सुबह सुबह हमेशा ऐसे ही घूमते रहती हूँ। तो इधर अब हम चलते हैं चटनी बनाने के लिए। कढ़ाई को हमने चढ़ा दिया है और ये गैस को हम ऑन कर दिए हैं और मूंगफली के दाने और हम छील लिए थे। ये घर का मूंगफली का दाना है, तो ये मूंगफली है इस तरह से थोड़ा सा बचा हुआ था, तो इस तरह से हम इसको हार्ड सा रहता है तो ऐसे हम तोड़ते हैं इसको और ये निकल जाता है अंदर से, देख सकते हैं। तो इस तरह से इसको हम ऐसे ही रख देते हैं, देख पा रहे होंगे। और बाद में जो भी यूज करना होगा यूज करेंगे। और ये तिल है, डब्बे तिल रखे हुए हैं, ये भी हम घर से लाए हुए थे। तो सबसे पहले कढ़ाई गर्म होने के बाद मूंगफली को भून लेते हैं, इस तरह से बहुत अच्छा भुन जाएगा तो इसको हम निकाल दे रहे हैं। उसके बाद हम तिल को इसमें डाल देते हैं, तिल बहुत जल्दी भुन जाता है ये भी। तो इस तरह से हम रोस्ट कर लेते हैं इसको भी इसको भी हम निकाल लेते हैं। मूंगफली जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद हम इसको फिर बनाएंगे, इसके छिलके निकालेंगे। तो इस तरह से इसको ठंडा होने देते हैं। इधर हम रोटी बना लेते हैं, हम आटा ले लेते हैं, देख सकते हैं ऐसे। और ये जितना रोटी बनाना है उतना हमने आटा ले लिया है। पानी लेकर के आटे को गूंद लेते हैं। इस तरह से हम आटा गूंद ले रहे हैं। मेरा काम जैसे झटपट हो जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। वैसे उधर हम तवा चढ़ा दिए हैं और फ्लेम को हम लो रखे हुए हैं। और इधर हमने आटा भी गूंद लिया और इस तरह से लोई बना करके हम रोटी बना लेते हैं। रोटी और चटनी आज हम खाएंगे, बहुत टेस्टी लगता है और बहुत दिन के बाद हमको आज चटनी खाने का मन कर दिया, तो मैंने सोचा बिल्कुल सादा सादा खाना कभी खाना चाहिए। तो इस तरह से हम ये रोटी बना रहे हैं। बड़ा सा चकला है मेरे पास, तो ये अच्छा रहता है कुछ मिठाई बनाने में भी आ, यूज़ हो जाता है, रोटी भी हम बना लेते हैं। तवा हमारा बहुत अच्छा गर्म हो चुका है और इसको हम अलट पलट करके रोटी बहुत अच्छा फूला फूला बन जाएगा हमारा। तो इस तरह से हम इधर बेल भी रहे हैं और उधर रोटी भी सेक रहे हैं। रोटी रखने वाला हमने ये मशीन पे सिलाई किया हुआ है और रोटी को हम इसी में रखते हैं। तो ऐसे कपड़ा से सबसे पहले इस तरह से हम इसको ऐसे घुमा रहे हैं, चारों तरफ़ से सीख जाता है ऐसे घुमाने से और पलट करके ऐसे घुमाते जाएँगे, अपने आप ये फूल जाएगा। हल्का हल्का दबाएँगे तो ये फूल चुका है रोटी और सारी रोटियाँ हमारी ऐसे ही बनने वाली है। तो पूरा रोटी हम बना लेंगे, उसके बाद आपको दिखाते हैं। देखिए कितना अच्छा रोटी हमारा बना हुआ है, गोल गोल और बहुत अच्छा सीख चुका है। तो ये रोटी हमारी बन चुकी है। अब हम चलेंगे चटनी बनाने के लिए। तो इसको हम ढककर अब रख देते हैं। सारी रोटी हमारी बहुत अच्छी फूली हुई है और बहुत अच्छा सीख चुका है, देख पा रहे होंगे। तो ये अब हम ढक देते हैं क्योंकि गरम गरम ही खाने में अच्छा रहता है। तो इधर चटनी भी हमारा झटपट बन जाएगा। तो इधर ठंडा हो गया है मूंगफली, इसके छिलके हम निकाल लेते हैं ऐसे हाथ से मसल मसल करके। ये छिलके को हम अलग कर लेते हैं। देख पा रहे होंगे इसका छिलका कैसे निकल रहा है। तो हम रोटी बनाए तो हाथ भी नहीं धोए हैं, हम सोचे जल्दी से इसको हम काम इधर कर लेते हैं, ये छिलका निकाल लेते हैं, उसके बाद हम इसको हाथ को धोएँगे। तो ऐसे पानी जैसे हाथ में लगा रहेगा तो फिर नहीं छिलका निकलता। तो ये हमने लहसुन लिया है और मिर्च लिया हुआ है। तिल और मूंगफली दोनों को हम साथ में पीसेंगे, बहुत अच्छा टेस्टी चटनी लगता है। तो इस तरीके से हमने मिक्सी के जार में डाल दिया है, थोड़ा सा पानी डालते हैं और पीस लेते हैं। तो बहुत अच्छा ये पिस चुका है, देख सकते हैं। और इसमें हम थोड़ा बहुत पानी डालेंगे। तो पहले कम हमने पानी डाला हुआ था क्योंकि अभी ज़रूरत पड़ेगा, थोड़ा सा मिक्सी के जार को धो करके इसी में हम डाल देते हैं और हाफ़ टी स्पून नमक ऐड करते हैं और पूरा मिला लेते हैं। तो रोटी भी हमारी तैयार है और चटनी भी हमने बना लिया है, बहुत टेस्टी। और चलते हैं अब खाने। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें।